बंदर और मगरमच एक बंदर एक सेब के पेड़ पर रहता था उसमें कई सेब थे उस पेड़ के पास एक नदी थी एक तिन उस नदी से एक मगरमच निकला जो भूका था उसने बंदर से सेब मांगी बंदर ने उसे सेब दिया मगर मच खुशी से फल खाया और नदी के उस पार अपने पत्नी से सेव का स्वाद बताने के लिए गया उसकी पत्नी बहुत लालची थी उसने सोचा अगर सेव ही इतने स्वादिष्ट हैं तो रोज उस सेव को खाने वाले बंदर का हृदय कितना स्वादिष्ट होगा पत्नी ने तुम्हें मेरे घर आमंतरत किया है तुम मेरे साथ आओ बंदर ने नमंतरन स्विकार किया और मगर के पीछे बैट कर उसके घर जाने लगा वे किनारे से बहुत दूर निकलाए लगभग नदी के बीच में थे मगर इतनी देर तक सच्चाई को छिपा नहीं पाया उसने बंदर से सच बात बताई बंदर बहुत चतुर था तुरंट उसने कहा अरे दोस्त अगर तुम इस बात को पहले बता देते तो मैं अपना हृदय को उस पेड़ पर नहीं छोड़ता अगर अब तुम मुझे उस पेड़ के पास ले चलोगे तो मैं अपना हृदय तुमको दे दूँगा फिर दोनों पेड़ के पास आए बंदर जल्दी पेड़ पर चड़ गया और वहां से बोला मेरे दोस्त अब तुम्हारी दुष्ट पत्नी से जाकर कह सकते हो कि तुम्हारा पती इस दुनिया में बड़ा मूर्ख है